Hello guys, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैंने लास्ट वाले व्लॉग में शेयर किया था कि हम लोग मेरे हस्बैंड की कज़िन की शादी में गए थे, तो अभी हम लोग वापस आए हैं और आप देख सकते हैं कितना सारा सामान फैला हुआ है। ये कुछ मैं कड़ी पत्ता जो होता है ना, मीठा नीम हम कहते हैं इसे, कड़ी पत्ता, तो इसका मैं पौधा लेकर आई हूँ क्योंकि घर पर जो लगे हुए थे ना वो सब सूख गए थे। जब हम दिवाली पर गए थे ना तो उसमें पानी नहीं डाल पाए तो वो सूख गए थे। तो मैं फिर से कुछ पत्ते भी लेकर आई हूँ और पौधे भी लेकर आई हूँ ताकि मैं फिर से लगा दूँगी। और आप पूरे घर में कपड़े देख सकते हैं, कपड़े ही कपड़े हो गए हैं। घर के अंदर भी कपड़े डले हुए धोकर, कुछ कपड़े सेट करने हैं जो यूज़ नहीं हुए हैं। ये सीताफल है जो हम लोग मेरे घर से लेकर आए थे और ये नींबू है। नींबू तो मेरे घर पर बहुत सारे लगे हुए थे, तो पापा ने इतने सारे नींबू दे दिए कि मुझे आस पड़ोस में सबको देने पड़ेंगे, क्योंकि मैं अचार भी खूब से खूब इतना डालूंगी। मैं रोज़ नींबू पानी पीती हूँ, लेकिन इतना सारा स्टोर करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और पूरे फ्रिज में सब्जियाँ ही सब्जियाँ हैं, क्योंकि हम लोग वहाँ से लेकर आए थे, पापा ने दे कर भेजी थी सब्जियाँ। तो रात को हम लोग लेट हो गए थे, थके हुए थे, तो सब कुछ ऐसे ही रख दिया पॉलीथीन में। अब मुझे सब कुछ सेट करना है। इस टाइप की जो अमरूद होते हैं ना, छोटे वाले देसी वाले, ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। जो यहाँ पर बड़े वाले अमरूद आते हैं, शायद थाई अमरूद होते हैं वो वो मुझे अच्छे नहीं लगते, इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अब मुझे ये सारा सामान सेट करना है और ये पूरा सेट करने में वैसे तो दो से तीन दिन लग जाते हैं, क्योंकि सारे कपड़े जो धुलते हैं बारी बारी से वो सूखते जाते हैं, एक साथ इतने सारे कपड़े सूखते भी नहीं हैं, तो दो से तीन दिन लग जाते हैं unpacking में प्रॉपर, जब घर पूरा सेट हो जाता है। और अभी कुछ टाइम से मेरी लाइफ में यही चल रहा है, पैकिंग unpacking, क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा Travel कर रहे हैं और अब veer के साथ क्या है ना, इतना सारा सामान लेके जाना होता है, तो मतलब ऐसा हो जाता है कि जाने से पहले भी दो दिन एनजाइटी में जाते हैं कि सब कुछ रख लिया नहीं, ये कुछ रह तो नहीं गया। जैसा पहले खुद के लिए लगता था ना, अब ऐसा लगता है जब अकेले <laughs> Travel करते थे तो कितना ईजी होता था, ज़्यादा कोई टेंशन नहीं होती थी। लेकिन अब veer के साथ बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि अगर उसकी एक भी चीज़ रह जाती है ना तो मतलब अभी तक रही तो नहीं है, बट लगता है कि अगर ये रह जाता तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती, तो इसलिए बहुत ध्यान से सब कुछ रखना पड़ता है। और ये मैं कुछ सामान घर से लेकर आई हूँ। ये मक्का का आटा है, कॉर्नफ्लावर, ये है गुड़, ये इस टाइप का गुड़ मुझे बहुत अच्छा लगता है, हमारे वहाँ बनता है। और ये देसी घी है जो मेरी बड़ी मम्मी ने दिया है। और ये है तरबूज। आपने लास्ट वाला व्लॉग अगर देखा होगा तो आप लोगों को पता होगा ये तरबूज कहाँ से आया है। ये है सीताफल। तो मैं क्या है ना, ये थोड़े कच्चे हैं, तो मैं इन्हें जो बॉक्स रहता है ना उसमें पैक करके रख दूंगी, तो ये एक एक करके पकते जाएंगे और हम लोग खाते जाएंगे। ये वाले सीताफल बहुत टेस्टी होते हैं।
Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। बहुत टाइम से मैं प्रॉपर व्लॉगिंग नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा Travel कर रहे हैं। veer को भी देखना है।
एक्चुअली इतना ज़्यादा Travel हो रहा है हम लोगों का तो Travel से पहले भी आ, बहुत सामान पैक करने में ऐसा होता है कि ये करना है वो करना है तो दो तीन दिन उसमें निकल जाते हैं। और जब Travel से वापस आओ तो उसे जमाने में सेट करने में फिर दो तीन दिन निकल जाते हैं। तो ऐसा करते करते ना अभी बिल्कुल व्लॉगिंग नहीं हो पा रही है। और इवन हम लोग जहाँ भी Travel कर रहे हैं ना वहाँ पर भी मैं आप लोगों को एक ही ब्लॉग में सब कुछ दिखाने की कोशिश करती हूँ तो उसमें क्या है, मैं वहाँ की भी ज़्यादा ब्लॉगिंग नहीं कर रही हूँ। लेकिन अब मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट टाइम अभी अभी हम लोग जहाँ भी जाएंगे ना, वहाँ का मैं थोड़ा सा व्लॉग शूट करूँ, ताकि वो दो दिन में मैं आपको थोड़ा अच्छे से दिखा सकूँ कि हम लोगों ने क्या क्या किया। और कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे मेरे पास कि जो न्यूबॉर्न बेबीज़ होते हैं उनके साथ होटल में कैसे मैनेज करना होता है, उन्हें कैसे नहलाया, क्योंकि वहाँ पर इतनी सारी फैसिलिटीज़ नहीं होती ना हमारे पास जैसी घर पर होती है। और दिन भर होटल में आपने Baby को कैसे मैनेज किया, तो ये सारी चीज़ें मैं इस बार कोशिश करूँगी कि शूट करूँ कि दिन भर मैंने veer के साथ होटल रूम में क्या क्या किया, क्योंकि घर में इतनी सारी चीज़ें होती है उसे इंगेज करने के लिए, लेकिन अगर हम लोग कहीं बाहर है तो इतनी चीज़ें नहीं होती है। तो मैं इस बार पूरा शूट करूँगी कि मैंने उसे कैसे नहलाया और कैसे क्या सब कुछ कर रही हूँ मैं। और होटल में Baby के साथ स्टे करने को लेकर अगर आपके और कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं उसका जवाब भी देने की कोशिश करूँगी। लेकिन अगर मेरे पास अभी क्वेश्चन आ जाएंगे तो जब हम लोग जाएंगे तो मैं आप लोगों के लिए वो सारी चीज़ें शूट भी करके रख लूँगी, ताकि मैं अच्छे से दिखा सकूँ कि होटल में Baby को कैसे मैनेज किया जाता है। veer, क्या हो गया? बच्चा ऐसे क्यों देख रहा है? veer. अभी भोपाल में एक मेला लगा हुआ है, भोजपाल मेला, बहुत अच्छा सा लगता है वो, वहाँ पे सर्कस भी है, तो आज हम लोग देखने जाएंगे सर्कस। veer आज फर्स्ट टाइम सर्कस देखेगा। तो अभी हम लोग जब जाएंगे ना वहाँ पे तो मैं कोशिश करूँगी कि मेले का भी व्लॉग बनाऊँ। चलिए ठीक है, आज हम लोग मेले में जाएंगे तो वहाँ मैं आप लोगों को लेकर चलूँगी, दिखाऊंगी मेले में क्या क्या है।
सो, अभी मैंने veer को सुला दिया है और जब तक veer सो रहा है तब तक मुझे कुछ खाना पीना है वो मैं कर लूँगी, क्योंकि अब उसके साथ कुछ भी खाना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो हर चीज़ उसे चाहिए होती है।
सो, अभी मैंने veer को सुला दिया है, वो हो सकता है एक घंटा सो ले या हो सकता है पाँच दस मिनट में भी उठ जाए। मैंने मेरा खाना खा लिया है और अब मैं यहाँ पर मेरा जीरा का पानी तैयार कर रही हूँ। इसमें मैंने जीरा, अजवाइन, मेथी दाना और मैंने इसमें कड़ी पत्ता भी डाल दिया है। कड़ी पत्ता ओवरऑल हेल्थ के लिए अच्छा होता है ना, तो मैंने क्या करती हूँ ना, अब ये जो पानी बनाती हूँ ना मैं मेरा पीने के लिए, इसमें मैं बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऐड कर देती हूँ जो हमें लेना चाहिए। तो इससे मैं सिर्फ अजवाइन जीरा का पानी नहीं रखती हूँ, इसमें मैं दूसरी चीज़ें भी कभी कुछ तुलसी का पत्ता या ऐसा ऐड करती रहती हूँ ताकि ये और ज़्यादा न्यूट्रिशियस हो जाए पानी।
सो, शाम को हम लोग सर्कस देखने के लिए गए थे और अब मुझे ठंड फील हुई है और मुझे बहुत मज़ा आता है ठंड में। मतलब मुझे गर्मी इतनी ज़्यादा होती है ना, गर्मी बहुत ज़्यादा फील होती है मुझे, इसीलिए जब ठंड आती है ना तो मुझे ऐसा लगता है चलो अब इसे इंजॉय करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्वेटर पहन लो ना तो मुझे कंफर्टेबल नहीं लगता है। और वैसे भी मुझे इतनी ज़्यादा ठंड की वैसे प्रॉब्लम नहीं है कि उससे कुछ प्रॉब्लम हो रही है मुझे, तो मैं अच्छे से इंजॉय करती हूँ। और आज बहुत टाइम बाद जब मैंने सर्कस देखा ना तो पुरानी यादें ताज़ा हो गई। मतलब ऐसा लग रहा था कि कुछ नहीं बदला है, सर्कस में वही सारी चीज़ें जो हमने बचपन से देखी ना वही सब होती आ रही है और उसी से हमें हमारा बचपन याद आता है। ऐसा लगता है कि हाँ हमने ये बचपन में देखा था। वैसे तो मैंने 3 से 4 साल पहले देखा था सर्कस, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था बहुत टाइम हो गया है। और उन्हें सर्कस में जब मैं जाती हूँ ना देखने के लिए तो बहुत रिस्पेक्ट है मेरे मन में उन लोगों के लिए, क्योंकि वो लोग कितनी मेहनत करते हैं, अपना कितना रिस्क लेते हैं अपनी हेल्थ को लेकर, अपनी बॉडी को लेकर। वो लोग जिस तरह से परफॉर्म करते हैं ना तो मुझे लगता है कि उनकी लाइफ बहुत टफ है। और जब मैं छोटी थी ना तब मुझे लगता था इनकी लाइफ कितनी अच्छी एंजॉय करते हैं, लेकिन अब मैं फ़ील कर पाती हूँ कि नहीं यार कितना टफ है उनके लिए ये सब करना। हम लोग नाइट का शो देखने के लिए गए थे तो 2 घंटे सर्कस में ही निकल गए और ठंड भी थी। मैं veer को उस हिसाब से लेकर नहीं गई थी, मुझे आइडिया नहीं था कि इतनी ठंड लगेगी, तो इसलिए हम लोगों ने आज मेला नहीं देखा। मेला देखने के लिए हम लोग किसी और दिन आएंगे, लेकिन आएंगे ज़रूर, क्योंकि मैं अब चाहती हूँ कि जो जो भी चीज़ें मैं veer को दिखा सकूँ ना मैं सब दिखा दूँ अभी से। तो हम लोग नेक्स्ट टाइम आएंगे मेला देखने के लिए। और आज के दिन की कोई ऐसी खास पिक नहीं है, मैं हर व्लॉग में आप लोगों के साथ पिक्स भी शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए Baby के साथ कैसी पिक्स शेयर करनी चाहिए। लेकिन आज के व्लॉग में ऐसा कुछ है ही नहीं जिसकी मैं पिक दिखाऊँ आपको। नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों के साथ पिक्स के आइडिया भी शेयर करूँगी। तब तक के लिए बने रहिएगा। Bye bye.